दोस्तो आज मैं बात करने वाला हूँ डोज कोईन के बारे में डोज कोईन आज कल काफी ज्यादा ट्रेंडिंग न्यूज बन गई है मार्केट में एक अलग सा हवा फैलाया गया है कि क्या सच में डोज कोईन आठ मई को पंप होने वाला है या ये एक अफवा है तो ये क्या चक्कर है आपको क्या करना चाहिए आज की इस वीडियो में पूरी डिटेल्स में बताने वाला हूँ इसलिए फलीस वीडियो को लाज तक जरूर देखें दोस्तों अगर आप ये वीडियो देख रहे हों तो जाहिर सी बात है कि आप डोज कोईन जरूर जानते होंगे और आपने इसमें अगर इंबेश्मेंट कर रखा है तो यहां मैं आपको बता दूँ कि इलॉन मस्स ने पांच मैं को अपने ट्वीट में ये लिखा था कि डोज कोईन फादा साटडे नाइट लाइट सो एट में अब लोग उस ट्वीट को गेस कर रहे हैं कि सायद आठ मैं को डोज कोईन बहुत च्यादा उपर जाने वाला है जिससे हमें काफी अच्छी रिटर्न मिलेगी लेकिन क्या आपको ये मालूम है कि इसका एक दूसरा पहलू भी है मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं क्योंकि ऐसा एक बार पहले भी हो चुका है जिससे काफी लोगों को नुक्सान हुआ था मैं बस आपको अवेर करना चाहता हूं इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि आपको इसमें इंटरी लेनी चाहिए या नहीं तो फ्लीज वीडियो को बिना इसकीप के पूरा देखना दोस्तो अगर आप इस फेल्ड में नए हैं तो आपको इसमें इंटरी नहीं लेनी चाहिए क्योंकि आज से दो मेने पहले रिपल में भी एक हवा बनाया गया था कि आज साम को स्टॉक पंप होगा लेकिन इस्टॉकर ने क्या किया कि उसे साम के जगए सुबह में ही पंप करना स्टार्ट कर दिया लोगों को ये लगा कि ये तो अभी सुबह का ट्रेलर है साम तक और भी ज़्यादा इंक्रीज होगी स्टॉक तो इस लालच में उन्होंने ये सोचा कि हमें ज़्यादा रेटेन मिलेगी और लोगों ने पैसा लगाना सुरू कर दिया साम कूब मार्केट ऐसा क्रैस हुआ कि लोगों को स्टॉक निकालना मुस्किल हो गया तो कुल मिला के अभी बहुत रिस्की है क्योंकि अभी सभी पबली को मालूम है कि एट में तक मतलब इसका पंप होना लाज़मी है तो लोग ही इसको पंप करा देंगे क्योंकि हर लोगों को मालूम है कि अर이 आठ में को पंप होने वाला है यह उनके दिमाग पर चल रही है जल्दी से पैसे लगा लो मोटी रडान अने वाली है यह उनके दिमाग में चलती है और क्या वगा देखते ही देखते डौज का इंप हो जाएगा अगर हो गया तो आपके अच्छे दिन नहीं हुआ तो आप उसे लंबे टाइम तक होल्ड कर लो क्योंकि ये तो आपको मालू मैं कि ये डेफिनिटली आगे जाएगा क्योंकि दोस्तो ये सभी को पता है कि इलोन मस्क इसको चबरदस्त पंप करा रहा है तो आप सेफ रहे हैं और 8 में के बारे में जरूर गौर करना तो दोस्तो मैंने इस वीडियो में आपकी सभी कोईरी को रियल एक्जामपल से समझाया है तो दोस्तो अगर वीडियो पसंद आई होगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह की वीडियो में हमेशा लाता रहता हूं तो मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए चैनल